नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज़ का डिजिटल चैनल InKhabar. Shah Rukh Khan की बीते साल सामने आई फिल्म जीरो बॉक्स ऑफिस पर धराशायी होने के बाद खबर आई कि जल्द ही वह अंतरिक्ष यात्री राकेश शर्मा की बायोपिक Saare JahanSeAchha की शूटिंग शुरू करने जा रहे हैं। लेकिन अचानक ही किंग खान के इस फिल्म को छोड़ने की खबर सामने आई गई। अब किंग खान की इस बिग बजट फिल्म को लपकने के लिए कई एक्टर्स कतार में खड़े नजर आ रहे हैं। राकेश शर्मा की बायोपिक Saare JahanSeAchha को लेकर आए दिनों कोई न कोई बड़ी खबर सामने आ रही है। अब Shah Rukh Khan के निकलने के बाद से ही फिल्म की प्रोडक्शन टीम चाहती है कि इसमें कोई नई पीढ़ी का हीरो नजर आए। इसी बीच फिल्म में लीड रोल के लिए कार्तिक आर्यन और विकी कौशल के बीच मुकाबले की खबर सामने आई थी, लेकिन अब इस दौड़ में एक नया नाम सामने आया है। एक रिपोर्ट की जानकारी के अनुसार महेश मथई की इस फिल्म के लिए स्त्री स्टार राजकुमार राव को भी अप्रोच किया जा चुका है। जी हाँ, पिछले दिनों कार्तिक आर्यन और विकी कौशल के इस फिल्म से जुड़ने की खबर सामने आई। वहीं अब लग रहा है कि यह बाजी राजकुमार राव मारने वाले हैं। तो देखा जाए तो यह मुकाबला अब काफ़ी कड़ा हो, होता नजर आ रहा है, क्योंकि बात की जाए विकी कौशल की तो वह इन दिनों अपनी film Uri the surgical strike से बॉक्स ऑफिस पर छाए हुए हैं। वहीं कार्तिक आर्यन इन दिनों अपनी आगामी फिल्मों के कारण चर्चा में बने हुए हैं। तो वहीं राजकुमार राव अब तक कई ब्लॉकबस्टर देकर अपनी एक्टिंग का लोहा मनवा चुके हैं। ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि Shah Rukh Khan के फिल्म छोड़ने के बाद से इसमें कोई परफेक्ट चेहरा सामने नहीं आ पा रहा है। देखना यह होगा कि इन तीन महारथियों में से कौन ये बाजी मारता है। बाकी बात अगर Shah Rukh Khan की की जाए तो फिलहाल ऐसी कोई खबर सामने नहीं आई है कि Shah Rukh Khan ने राकेश शर्मा की बायोपिक Saare JahanSeAchha क्यों छोड़ दी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर करें और हमारे चैनल InKhabar को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।